नमस्कार दोस्तों, rana ayyub पेशे से एक पत्रकार हैं, राइटर हैं और कॉलमनिस्ट हैं। इन्होंने ही गुजरात फाइल्स लीपा पोती का पर्दाफाश नामक एक किताब लिखी थी, जिसमें गुजरात दंगे में तब के मुख्यमंत्री की इन्होंने भर भर कर सुनाया था कि कैसे आपके होते हुए नरसंहार हुआ, यानी कि जेनोसाइड हुआ और आप इसके दोषी हैं। दोस्तों, ये किताब विवादों में आ गई थी और जिसको सुप्रीम कोर्ट ने भी मनगढ़ंत बताते हुए नल और वॉइड करार दे दिया था। अब विवादों का जिक्र होता है तो विवादों से rana ayyub का बहुत पुराना नाता है। वैसे तो ये विवादों से बचना चाहती हैं, बचकर चलती हैं, पर विवाद ही इनको घेर लेते हैं, या कहें कि विवादों से इनका बहुत ज्यादा लगाव है और विवाद इनके पीछे पीछे चलने लगते हैं। पत्रकारिता एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आपको सच दिखाना और बताना होता है, पर कुछ चीजें जब देश की इंटीग्रिटी और सिक्योरिटी पर आ जाए तो उसमें पत्रकार को अपनी मन की सुननी चाहिए और सूझबूझ दिखानी चाहिए, समझ दिखानी चाहिए और निर्णय लेना चाहिए कि क्या करना चाहिए, जिसमें ये फेल होती हुई नजर आती हैं। जिसके लिए इन्हें हमारे पड़ोसी देश, जो हमारा शांतिप्रिय पड़ोसी देश है पाकिस्तान, उनकी तरफ से भी बहुत ज्यादा तारीफें मिली हैं और उन्होंने कसीदे पढ़े हैं इनके लिए। अब सीधी सी बात है कि अगर आप अपने परिवार से लड़ते हैं और लड़ते रहेंगे, उसका विरोध करते रहेंगे, उसका विरोध करना भी चाहिए, पर एक बंद कमरे में। अगर आप सारा विवाद देश के बाहर ले जाएंगे या घर के बाहर ले जाएंगे तो जो आपका पड़ोसी है, जो आपका दुश्मन है, वो तो मुझे ले गई, वो तो आपके परिवार की जो आग होगी उस पर हाथ सेके गई। यही पाकिस्तान ने किया, क्योंकि ये हमेशा से एक ही सवर का रियाज करती हैं, यानी कि एक ही अलाप लगाती हैं, वो है भारत का विरोध, भारत का विरोध और भारत का विरोध। दोस्तों, मैं इनका साथ इसलिए खड़ा हूं क्योंकि पहली बार इन्होंने कुछ बात देश के बाहर की छेड़ दी है। अब आपने देश की बुराई तो सुन ली, अपने देश की बुराई करती रहें तो हम जैसे देशवासी पर कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम आराम से इग्नोर कर लेते हैं और आराम से पचा जाते हैं, क्योंकि हम हैं ही डेमोक्रेसी वाले। अब हुआ ये कि अभी यूएई में एक आतंकी संगठन ने ड्रोन से हमला कर दिया, तो सऊदी की सरकार ने दल बल के साथ उस आतंकी संगठन पर चढ़ाई कर दी, जिसका नाम हौती था और जो यमन में स्थित है, जहां उसके टेम्परेरी ठिकानों पर उन्होंने हमला कर दिया और तहस नहस कर दिया। अब हमने आपको पहले बताया था कि rana ayyub जी विवादों से दूरी बनाती हैं, पर विवाद ही इनके पीछे चले आते हैं।
अब इन्होंने क्या किया कि ट्विटर खोला और उस पर लिख दिया कि सऊदी के ऊपर इन्होंने अच्छा बड़ा चौड़ा लंबा चौड़ा लेख डाल दिया कि सऊदी को यमन की कोई चिंता नहीं है, वहां पर इतना ज्यादा खून खराबा हो रहा है, जेनोसाइड हो रहा है। बस इनका इतना ही लिखना था कि सऊदी वालों ने बल दल के साथ इनके ऊपर भी चढ़ाई कर दी। अब हमारे देश के अंदर की बात होती तो झेल ली जाती, सुनाया भी ना जाता, कहा भी ना जाता, थोड़ा सा विरोध होता। लेकिन जब इस्लाम को मानने वाले लोग और इस्लामिस्ट कंट्री ही उनका अगर विरोध करती है तो बुरा, लाजमी बात है कि बुरा तो लगना है, पर उसकी खींच भी उतारनी पड़ेगी। तो इन्होंने अब क्या किया कि मोदी सरकार के प्रेशर में वहां की सरकारों ने या वहां के लोगों ने इस तरीके से मुझे ट्रोल करना स्टार्ट कर दिया। दोस्तों, मैं यही तो इनको समझाना चाहता हूं कि आप भारत जैसे देश में भारत का विरोध कर सकते हैं, भारत के बारे में गलत लिख सकते हैं, भारत के कमियां आप दूसरे के आगे गा सकते हैं, बता सकते हैं, लेकिन अगर आपने इस्लामिस्ट कंट्री और आप खुद चाहे इस्लाम को मानते हो, अगर आपने उनके बारे में कुछ ऐसा लिख दिया तो वो बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करते हैं। दोस्तों, आप भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा कि सऊदी के जो लोगों ने जो इनके साथ किया वो सही किया या गलत किया।